भोपाल में आयोजित राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप प्रतियोगिता में आगरा सर्वाधिक 16 मेडल जीतने वाले उदीयमान शूटर्स ने जिलाधिकारी से मुलाकात की। जिलाधिकारी ने सभी शूटर्स को भविष्य के लिए शुभकामना देते हुए उनकी समस्याओं को दूर करने का आश्वासन दिया है।
नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप प्रतियोगिता में मेडल जीतने वाले खिलाड़ी जिलाधिकारी के बुलावे पर उनसे मुलाकात के लिए जिला मुख्यालय पहुँचे थे। इन सभी खिलाड़ियों का कहना था कि आगरा में सुविधाएँ तो अच्छी हैं, इसी वजह से वे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीतने में कामयाब हो रहे हैं। उन्हें आशा है कि शासन और प्रशासन उन्हें और सुविधाएँ उपलब्ध कराएगा।
मैंने अपने इवेंट में 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल इवेंट में सिल्वर मेडल जीता है और रिनाउंड शॉट की कैटेगरी अचीव करी है नेशनल राइफल एसोसिएशन इंडिया की तरफ से। दूसरा मेरा 10 मीटर्स एयर पिस्टल का इवेंट था वेटरन्स का, जिसमें मैंने गोल्ड मेडल जीता है। पिछले साल भी मैंने गोल्ड मेडल जीता था, उसको रिटेन किया है। मैं इस साल मास्टर्स वर्ल्ड चैम्पियनशिप में सेलेक्ट हुआ हूँ खेलने के लिए, तो मैं खेलने के लिए जाऊँगा इस ईयर एंड में, तो उसकी तैयारी मैंने शुरू कर दी है। Ten ten metre air pistol event में और twenty five metre standard pistol event, दोनों इवेंट में खेलूँगा।
एक्चुअली क्या है, मैं खुद भी खेल के आया हूँ, इस बार मेडल नहीं मिला है मेरे को कोई, लेकिन यहाँ पे टैलेंट की कोई कमी नहीं है। कोचेस भी कोचिंग कोच हैं मिस्टर विक्रांत हैं, ये बच्चों को तैयार कर रहे हैं काफ़ी हद तक। और यहाँ पे जो रेंज में इंटरनेशनल जो रेंजेस हैं उसके हिसाब से इस रेंज में अभी बहुत ज़्यादा काम बाकी है, जिससे डीएम साहब से बस यही रिक्वेस्ट है कि एक तो वो रेंजेस में वो इलेक्ट्रॉनिक रेंजेस प्रोवाइड करा दें, जिससे और अच्छे जो शूटर्स इंटरनेशनल नेशनल में मेडल लेते हैं वहाँ पे स्विस मशीन्स हैं, इंटरनेशनल मशीन्स हैं, वो यहाँ पे अभी पूरी प्रॉपर नहीं है, तो यहाँ पे लग जाएंगी। 25 मीटर की अगर हो जाती है तो प्रैक्टिस जो है बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मेडल आगरा के लिए और उत्तर प्रदेश के लिए लेके आएंगे।
मेरे को लगता है कि आगरा में सिर्फ एक हमारी रेंज है जिस पे स्विस प्रोवाइड है और बहुत नॉमिनल फ़ीस पे स्विस प्रोवाइड है। तो अगर ऐसी दो तीन स्विस और रेंज पे लग जाती है तो शूटर्स काफ़ी मोटिवेट और इंस्पायर भी होंगे और प्रैक्टिस करके आगरा और देश का नाम भी रोशन।
जिलाधिकारी ने सभी निशानेबाजों की हौसला अफजाई करते हुए उन्हें भविष्य के लिए शुभकामनाएँ दी। उन्होंने इन खिलाड़ियों की मांग पर निशानेबाजों के लंबित असलहों के लाइसेंस जारी करने का भी आश्वासन दिया।
तो अभी चूँकि पहली ये मीटिंग है, अभी जब अलग से डिटेल बैठेंगे उनसे, जो भी समस्याएं हैं, जो अच्छे बच्चे कर रहे हैं, इनकी जो भी समस्याएं हैं सब दूर किया जाएगा, प्रायोरिटी से किया जाएगा ताकि ये भी बाहर जाके अच्छा फील करें।
आपको बता दें कि भोपाल में आयोजित नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में प्रदेश ने कुल 32 मेडल जीते हैं, जिनमें से आगरा के हिस्से में 16 मेडल आए हैं। आगरा के शूटर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीतकर ताज नगरी का नाम रोशन कर रहे हैं। ये खिलाड़ी बेहतर सुविधा और ट्रेनिंग के दम पर ओलंपिक पदक जीतने की उम्मीद भी जगा रहे हैं।
वो दिन दूर नहीं है जब आगरा की धरती का ही कोई लाल ओलंपिक में गोल्ड जीतेगा और ये गोल्ड आएगा शूटिंग रेंज के माध्यम से, क्योंकि आगरा की जो शूटिंग रेंज है वो यहाँ जो भविष्य के खिलाड़ी तैयार कर रही है उनमें से तमाम खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी प्रतिभा का दर्शन करा रहे हैं और अभी प्रेजेंट टाइम में पाँच खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेडल जीते हैं और उन्हीं खिलाड़ियों ने यहाँ जो नेशनल चैंपियनशिप भोपाल में हुई थी उसमें बत्तीस में से सोलह मेडल जो आगरा के खिलाड़ियों ने जीते हैं, वो पूरे उत्तर प्रदेश के खिलाड़ियों ने वहाँ बत्तीस मेडल जीते थे और सोलह मेडल आगरा के इसी शूटिंग रेंज से यहाँ जो प्रैक्टिस करते हैं उन खिलाड़ियों ने जीते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में राष्ट्रमंडल खेल हों या फिर ओलंपिक खेल, वहाँ आगरा के खिलाड़ियों का जलवा होगा और आगरा की शूटिंग रेंज से निकलने वाले खिलाड़ी यहाँ पदक जीतेंगे और आगरा का नाम पूरी दुनिया में रोशन करेंगे। आगरा की शूटिंग रेंज से अपने साथी इंद्रजीत के साथ विजय बघेल, sea news agra.